आज हम बना रहे हैं chawal ka pitha. इसे कहीं कहीं पे फरा भी कहा जाता है। नमस्कार, आप सभी का मेरे यूट्यूब चैनल Urmila'scorner में स्वागत है। आज के pitha में हम आलू भर करके बनाएंगे। आलू का मसाला बनाने के लिए कढ़ाई में सरसों तेल गरम करेंगे और उसमें फ़ोरन में जीरा, सरसों और तेज़पत्ता डालेंगे। क्रश किया हुआ यहाँ पर अदरक, लहसुन, मिर्चा, कड़ी लीव्स को डालेंगे। छोटे छोटे टुकड़े में प्याज काट कर डालेंगे और इसे हम भून लेंगे। और इसमें थोड़ा सा हम मटर डाल रहे हैं और मटर के साथ ही इसमें नमक और हल्दी पाउडर डालेंगे। इसे थोड़ा सा भून करके और इसमें हम उबले हुए आलू को मैश करके डाल देंगे। इसमें मसाले में धनिया पाउडर, अमचूर पाउडर और गरम मसाला पाउडर डालेंगे और इन सबको एक दो मिनट के लिए भून लेंगे। थोड़ा सा स्पाइसी करने के लिए थोड़ा ऊपर से मिर्ची काट कर डालेंगे और धनिया पत्ता डालकर इसे मिला देंगे। pitha बनाने के लिए यहाँ पर हम आटा सानेंगे। तो यहाँ पर हम आटा दो तरह से गूंथना बताएंगे। तो पहला है कि इसमें हम चावल का आटा ले लेंगे और एकदम गर्म पानी से इसे हम थोड़ा-थोड़ा दल-, डाल करके गूँथेंगे और इसे पूरा एक सार करके समेट करके और इसे पंद्रह मिनट के लिए रेस्ट करने के लिए रख देंगे।
पंद्रह मिनट बाद फिर से इसे पाँच मिनट के लिए गूँथेंगे।
और दूसरा तरीका है कि हम पानी को जैसे दो, दो कटोरी पानी है तो दो कटोरी उसमें चावल पाउडर डालेंगे और पानी को पूरा खौलता हुआ पानी में हम इसमें चावल पाउडर डाल के और इसे मिला करके और इसे गूँथ लेंगे। दोनों तरीकों से pitha अच्छा बनता है, लेकिन पानी में खौला करके आटा डालने से ये pitha ज़्यादा सॉफ्ट बनता है, बजाय जो कि हम गर्म पानी से सानते हैं। पहले तरीके से हमें उसे पंद्रह मिनट फूलने के लिए रखना पड़ता है और इसे हम तुरंत बना सकते हैं। तो जिस तरह से हम आटा की लोई लेते हैं उसी तरह से इसे लोई लेकर के और इसमें हम आलू का फिलिंग डाल करके इसे तैयार कर लेंगे। तो इसमें हम इस तरह आलू डाल दिया और इसे pitha के शेप में इस तरह से हम बना लेंगे। हम चाहें तो इसे गोल भी बना सकते हैं। तो इस तरह से हम सारे pitha को बना करके तैयार कर लिए हैं। अब हम इसे भाप से पकाएंगे। तो चूल्हे की तरफ चलते हैं और यहाँ पर हम एक भगोने में पानी कम करीब एक से डेढ़ गिलास पानी डालेंगे और उसके ऊपर इस तरह का कोई जालीदार बर्तन रख देंगे। अगर जालीदार बर्तन नहीं है तो कोई भी सूती के जालीदार कपड़े को यहाँ पर हम बांध देंगे और उसके ऊपर में इस तरह से pitha रख करके और पंद्रह मिनट के लिए इसे पकाएंगे। और जो गर्म पानी से गूँथ कर बनाए थे उस, उसे पकाना होगा तो थोड़ा और ज़्यादा देर पकाएंगे, करीब आधा घंटा तक उसे पकाएंगे। तो ये हो गया है। फिलिंग में यहाँ पर हम दाल, तीसी कुछ भी भर सकते हैं। तो चलिए इसे काट कर देखते हैं ये कितना सॉफ्ट बना है। अगर हमारी ये वीडियो आप सभी को पसंद आई है तो वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। तो चलिए अब इसे हम धनिया पत्ते की चटनी के साथ सर्व करते हैं। Thank you.